दुरधरा योग देखा जाए तो यह योग गोचर में भी समय बना हुआ है। कैसे बनता है यह योग? जन्म कुंडली में चंद्रमा जहां भी बैठे हों उनके दोनों तरफ सूर्य के अलावा, तो सूर्य को हटा दिया, इसके बाद राहु और केतु को भी हटा ही दीजिए, बाकी के जो ग्रह बचे दोनों तरफ कोई ना कोई ग्रह होना चाहिए। अब यह दुरधरा योग कई एक प्रकार का होता है, अर्थात जन्म कुंडली में जहां चंद्रमा बैठे हैं उनके एक तरफ बुध जाकर के बैठ जाएं, दूसरी तरफ शुक्र हो तो अलग प्रकार का दुर्धरा, एक तरफ मंगल बैठे हैं दूसरी तरफ गुरु बैठे हैं तो अलग प्रकार का दुर्धरा, वही एक तरफ शुक्र बैठे हैं एक तरफ गुरु बैठ जाएं तो अलग प्रकार का दुर्धरा, एक तरफ गुरु बैठ जाएं एक तरफ आ, एक तरफ आकर के शनि बैठ जाएं तो अलग तरह का दुर्धरा। तो दुरधरा योग के कई एक प्रकार हैं, ये बहुत बृहद विषय है दुरधरा योग। जन्म कुंडली में इस योग को महानतम राजयोग बताया गया है। इस योग में जन्मा जातक दृढ़ निश्चयी, महान राजा अथवा राजा के समतुल्य जीवन जीने वाला होता है, बड़ा ही सुखद जीवन जीता है। अब विचारणीय तथ्य क्या है कि यह दुरधरा योग है क्या? जन्म कुंडली में जब आप केमद्रुम योग के बारे में विचार करते हैं तो केमद्रुम योग कैसे बनता है? तो इसी चंद्रमा से बनता है। जब चंद्रमा के दोनों तरफ कोई ग्रह ना हो तो केमद्रुम योग बन जाता है। अब दुरधरा योग के बारे में अगर आप विचार करें तो दोनों तरफ ग्रह हो, बस अंतर इतना ही है। प्रिय दर्शकों, जन्म कुंडली में चंद्रमा का अपने आप में अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान है, क्योंकि चंद्रमा मन है, मन का अधिपति। और हमारे जीवन काल में हम जो भी पाते हैं उन सभी के पीछे सबसे ज्यादा कार्य करने वाला जो चीज है वो हमारा मन है। कोई एक ऐसा है जो दस रुपए पाया और उसी में संतुष्ट है, तो कोई दस लाख पाकर के भी संतुष्ट नहीं है। इसके पीछे काम कौन कर रहा है? मन काम कर रहा है। तो ये मन कई एक तरह के योग और दुर्योग का निर्माण करता है। तो केमद्रुम योग को महानतम दुर्योग बताया गया, जहां जातक दरिद्रवत जीवन व्यतीत करता है। ज्योतिष शास्त्र के सबसे महानतम दुर्योगों में केमद्रुम योग को रखा गया है, तो वहीं दुरधरा योग को महानतम राजयोगों में रखा गया है। कारण, अब ये जो दुरधरा योग है इसको ऐसे समझना होता है कि भविष्य में ये बृहद वीडियो है जो हर एक दुर्धरा को समझाया जा सके कि जिस भी ग्रह के बीचों बीच बैठे हो चंद्रमा, एक तरफ गुरु बैठे हैं और दूसरी तरफ मंगल, तो सीधी सी बात है मंगल पराक्रम है और गुरु ज्ञान। पराक्रम और ज्ञान के मध्य में जब मन आ जाएगा तो ऐसा जातक अपने ज्ञान के बदौलत मेहनत करके, कई बार ज्ञान हो तो पराक्रम नहीं होता। मन कर रहा है करने के लिए परंतु ज्ञान नहीं होता करने के लिए। मन कर रहा है कि हो परंतु ज्ञान नहीं है, मन कर रहा है ज्ञान है परंतु पराक्रम नहीं है, तब भी इंसान नहीं ले पाता। तो ये अलग दुर्धरा योग बना। यानी इस योग में जन्मा जातक की एक तरफ चंद्रमा के मंगल है और दूसरी तरफ गुरु, तो ऐसी अवस्था में जातक की चाहत होगी, पराक्रम होगा, ज्ञान होगा और इसके बदौलत वो सब कुछ हासिल करेगा। तो ये दुर्धरा योग है। आप अपनी जन्म कुंडली को खोलिए, अलग अलग ग्रहों से अलग अलग प्रकार के प्रभाव बन जाते हैं, लेकिन एक बात तय है कि चंद्रमा के दोनों तरफ ग्रह हैं तो दुर्धरा योग बनेगा और इस योग में जन्मा जातक निसंदेह राजा अथवा राजा के समतुल्य जीवन व्यतीत करता है।